और आगे बढ़ेंगे एक बड़ी खबर के साथ। कल इंडिया गठबंधन की बैठक के बाद नीतीश की पार्टी में बड़ी हलचल है। बड़ी खबर यह है कि नीतीश ने उनतीस दिसंबर को राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक से पहले राष्ट्रीय परिषद की बैठक बुला ली है और राष्ट्रीय परिषद में दो सौ सदस्य हैं। अब सवाल यह है कि क्या नीतीश कोई बड़ा फैसला लेने वाले हैं?
ये बड़ी खबर, नीतीश की पार्टी में हलचल बढ़ी है। ये बड़ी खबर, कल ही बैठक हुई है इंडिया गठबंधन की। नीतीश ने राष्ट्रीय परिषद की बैठक बुलाई है कहा जा रहा है, और इसीलिए अब ये बड़ी हलचल दिखाई देती हुई। और प्रकाश कुमार हमारे वरिष्ठ सहयोगी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। प्रकाश, क्या जानकारी है? कल ही तो बैठक हुई है इंडिया गठबंधन की, बैठक में पहुंचे थे नीतीश। अब ये बैठक की जो वो उन्होंने बुलाई है उसको लेकर बड़ी जानकारी आ रही है।
बिल्कुल दीपा, ये पहली खबर है ABP News पर जिसमें ये आपको बता रहे हैं कि कैसे जेडीयू क्या बड़ा फैसला लेने वाली है, क्या नीतीश कुछ ऐसा करने वाले हैं, इसलिए राष्ट्रीय परिषद की बैठक बुलाई है। देखिए, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक अमूमन हर साल एक बार बुलाना अनिवार्य होता है और उस बैठक में कुछ फैसले लिए जाते हैं जिसे बाद में राष्ट्रीय परिषद उसे एक तरह से विंडिकेट करता है और उसके बाद फिर वो फैसला मान्य हो जाता है। लेकिन एक ही दिन पहले उनतीस दिसंबर को ये राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक बुलाई गई थी जिसमें करीब निन्यानवे सदस्य होते हैं और उसके बाद कल ही फैसला लिया गया कि उसी दिन राष्ट्रीय परिषद की भी बैठक बुला ली जाए। तो इसलिए ये सवाल उठ रहा है कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक और बाद में राष्ट्रीय परिषद की बैठक बुलाए जाने के पीछे क्या मंशा हो सकती है? क्या वाकई नीतीश अब कुछ बड़ा फैसला लेने वाले हैं? ये कहा भी जा रहा था कि कई दिनों से कि नीतीश कुमार की पार्टी के नेता नीतीश कुमार को बतौर सी एम देखना पी एम देखना चाहते थे और पी एम पद के उम्मीदवार के तौर पर उन्हें प्रोजेक्ट किए जाने की मांग भी कर रहे थे या फिर संयोजक बनाने की। ना ही संयोजक बनाने की बात उठी, ना ही पी एम पद के लिए। तो जाहिर है कि पार्टी के नेताओं के अंदर में खलबली भी है, परेशानी भी है और आगे का रास्ता ढूंढने के लिए ये बड़ा फैसला हो सकता है। दीपा।
बिल्कुल ठीक है प्रकाश, शुक्रिया आपका पूरी जानकारी के लिए। आप नजर बनाए रखें, क्या जेडीयू में कुछ बड़ा होने वाला है, इस पर हमारी नजर लगातार बनी रहेगी।
ABP News आपको रखे आगे।